नमस्कार दोस्तों जानिये कैसे में आपका स्वागत है इस चैनल पर हम आपके लिए स्वास्त संबंदि जानकारी लेकर आते हैं अगर आपने हमारा चैनल जानिये कैसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कुर्पया सब्सक्राइब करें जिससे कि आप हमारे आने वाले वीडियोज देख सकते हैं दोस्तों सब्सक्रिप्शन बटन के पास एक नोटिफिकेशन बेल होगी उस पर आप प्लिक कीजिए जिससे के आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त होगी आज मैं आपके लिए जो महत्व पूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ वो है अनार और लहसुन का जूस एक साथ पीने के फायदे जी हाँ दोस्तों लहसुन में खाने को अलग स्वाद देने की शमता होती है जो बहुत से लोगों को पसंद होती है लहसुन का जूस हमारे सहत के लिए बहुत फायदे मन्द होता है इसमें कई पीमारियों को ठीक करने की शमता होती है दोस्तो आईए जानते हैं लहसुन के जूस के बारे में लहसुन के जूस की तस बुंदे और दो चम्मच शहत को एक गलास पानी में मिला कर रोजान पीने से दमा जैसे रोग बहुत दूर भाग जाते हैं अगर आपका गला खराब है तो आप लहसुन के जूस को करम पानी में मिला कर गरारे करने से गले की खिचच को तुरंत आरम मिलता है लहसुन के रस के बीज बुंदे और एक गलास अनार का जूस मिला कर पीने से किसी भी तरह की खासी पूरी तरह से ठीक हो जाती है लासुन के जूस को मुहासे से छुटकारा पानी के लिए सीधे चहरे पर लगाया जा सकता है लासुन के जूस को दिन के समय चहरे पर लगा कर पाच मिनिट के लिए रखना चाहिए और फिर इसे पानी के साथ दो लेना चाहिए इस उपाय को मुहा से गायब होने तक अपनाना चाहिए लासुन के जूस को दूद के साथ मिला कर रोजाना सुभा के समय पीने से महिलाओ को होने वाले पांचपन पर नियंतरन किया जा सकता है लासुन के जूस का सबसे कारगर गून होता है शरीर में कोलेस्ट्रोल का स्थर को कम करना और कम बनाए रखना इसका नियमित इस्तमाल से रुदाए घाद और दूसरे रुदे संबनली बिमारेों से खत्रा कम होता है अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंदाया हो तो इसे लाइक करना न भूले किसी भी मदद अत्वा सुजाओ के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं दोस्तो अगर आपने हमारा चैनल जानिये कैसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो में दिये गए गोलाकार लोगो पर आप क्लिक करके हमारे चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं